हेलो फ्रेंड्स, राम राम सभी को। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सभी बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे और हम सब भी ठीक हैं। स्वागत है आपका फिर से एक नए व्लॉग में। और अभी हम आए हैं बाहर क्योंकि सुमित को था बैंक में कुछ काम, तो मैं भी सुमित के साथ ही आ गई। तो अभी बैंक ही जा रहे हैं। और ये देखो मेहंदी कितनी डार्क रची है ना। मैंने ये पुरानी कौन लगाई थी, मैंने सोचा था पता नहीं लगेगी, रचेगी या नहीं रचेगी। ये हम शायद तीजों पे लाए थे ये कौन, और देखो कितनी अच्छी रची है ना, एकदम डार्क कलर हरा है। <laughs> वही तो सही निकली। और इस दूसरे हाथ पे भी नई कौन से लगाई थी, वो भी बिल्कुल डार्क कलर आया हुआ है।
और अभी हम पहुंच गए हैं बैंक, हमारे पास में ही है, ज़्यादा दूर नहीं है, बिल्कुल पाँच या दस मिनट का रास्ता होगा गाड़ी से। तो आ गए हैं हम, बस थोड़ा सा ही काम है, जल्दी से निपटा के और आते हैं फटाफट।
बैंक का जो हमारा काम था वो हो गया है, थोड़ा सा ही टाइम लगा, आधे घंटे का भी काम नहीं था। और अभी हम चल दिए हैं वापस घर। भूख लगी हुई है, लंच बनाऊंगी जाके। ओए क्या था, क्यों डराने लग रहा है? ईब के पार्सल आया, क्या मंगवाया? एक देख लो इसका क्या मंगवा रहा है, दिखाओ। ये किसी किसी बोतल के मंगा लिया। मेरा नहीं क्या क्या हमने तो बेरा भी नहीं इन चीजा का, ये चीज मंगवाई जा है।
हर्बल टी।
ए भगवान <laughs>
देख लो
क्या
पास में करके। हाँ। सही है।
कहाँ चली हीरोइन?
पार्क में जा रही हूँ। चलो आप भी जाओगे क्या पार्क में?
ना मैं तो जिम जाऊंगा।
मम्मी तो जा भी नहीं, दो तीन चक्कर तो लगा के आऊंगी। कल नहीं गई ना, कल मैंने सुबह वॉकिंग करी ना शाम में करी, एक दिन का गैप आ गया मेरी <laughs> वॉकिंग में। चलो अभी जा रही हूँ मैं पानी के लिए पहले। आप जिम जाओगे, पार्क ना जाओ?
हम्म।
क्यों? थोड़ा एक चक्कर पार्क का भी लगा आइए।
जिम में ढाई घंटे का हो जाओ मेरा।
मैं में घुस रहे हो क्या ना जिम जाओगे? आकर देख लियो हाईलाइट सही मजा आओ हाईलाइट में। एक उसमें पता चल जाए थोड़ी देर में ही पास फेल का रिजल्ट का। लगा आज इंडिया जीतेगी है ना,
लग तो रहा है।
जा रही हूँ मैं।
और अब ये भैया आए हुए हैं इंटरनेट का कनेक्शन लगाने के लिए। वैसे तो हमने पहले भी वाईफाई लगा रखा था, लेकिन उसकी स्पीड है ना बहुत ही कम आती थी और कभी-कभी तो आती ही नहीं थी। तो इतना तंग कर रखा था ना उसने। और नेट बिना हमारा काम चलता नहीं, क्योंकि हमारा तो टीवी भी नेट से ही चलता है। छतरी नहीं लगवा रखी, पहले लगवा रखी थी छतरी, लेकिन वो हटवा दी और फिर नेट से ही चलाने लग गई। फ़ोन है, टीवी है, सब नेट से ही चलता है। और आजकल तो आधा घंटा एक घंटा भी नेट नहीं आए ना तो भैया ऐसा लगता है बस कुछ है ही नहीं। नेट बिना तो आजकल गुजारा ही नहीं है।
तो हमने है ना वो पुराना वाला जो इंटरनेट था ना वो हटवा दिया है, नए वाला लगवा लिया है, इसकी स्पीड बढ़िया आएगी तो अभी लग जाएगा ना ये तो सही है। और ये क्लिप है अगले दिन की, मतलब तीन तारीख शुक्रवार की। और यहाँ मैं कर रही हूँ नाश्ता, और आज नाश्ते में है ना मैंने सैंडविच बना रखे थे और सैंडविच इतने टेस्टी लग रहे थे ना, कई दिनों बाद सैंडविच बनाए हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहे थे। क्योंकि आज मैंने है ना दोनों तरह का मेयोनीज लगा रखा था, एक वो लाल वाला आता है मतलब ऑरेंज ऑरेंज कलर का वो वाला, और एक वाइट वाला, तो इतने टेस्टी लग रहे थे दोनों तरह का मेयोनीज लगा के। और साथ में मैंने लस्सी बना ली है, सुमित ने और मम्मी ने तो खा ली है, बस मैं लगी हुई हूँ अभी खाने।
और अभी है ना शाम का टाइम हो गया और वैसे तो मेरे को बनाना है खाना, तो साथ साथ में खाना भी बना लूँगी, सब्जी रोटी और नमक पारे भी बनाऊंगी। तो पहले मैं अभी नमक पारे का आटा भिगो के रख रही हूँ, क्योंकि उसको आधा आधा पौना घंटा भिगो के रखते हैं। तो पहले सब्जी वगैरह काटने से पहले मैं सोचा नमक आटा भिगो के रख देती हूँ। चलो आपको भी दिखाती हूँ मैं कैसे बना रही हूँ नमक पारे।
और आज है ना नमक पारे मैं गेहूं के आटे से बनाऊंगी, तो गेहूं के आटे के सही रहते हैं, मतलब हेल्दी रहते हैं मैदे से तो, क्योंकि मैदा तो पेट में जाके फूल जाता है, गेहूं का आटा सही रहता है। तो मैंने यहाँ दो कटोरी गेहूं का आटा ले लिया है नमक पारे बनाने के लिए, और उसमें डाल दिया है नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, और थोड़ी सी कलौंजी, थोड़ा सा जीरा और अजवाइन डाल दिया हाथों से ऐसे क्रश करके, और तब मैंने अजवाइन को डाला है। और बस अब इन सारी चीज़ों को मैं आटे में अच्छे से मिला लूँगी। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला के फिर मैं इसमें डालूँगी मोम। और मोम है ना मैंने तेल का ही डाला, घी का नहीं डाला। घी से है ना ज़्यादा भुरभुरे बन जाते हैं, मतलब जैसे समोसे होते हैं ना वैसे बन जाते हैं, और तेल डालने से कुरकुरे बनते हैं। तो अभी मैंने इसलिए तेल डाला है यहाँ पे, और तेल मैंने तीन चार चम्मच के लगभग तेल डाला होगा। और तेल को अच्छे से हाथों से ऐसे मसल मसल के और तब मैंने आटे में पूरा मिलाया है। और इतना जैसे ये लड्डू से बनने लग गए ना, जैसे आटे को हाथ में लेके और उसको दबा रहे हैं ना, तो ऐसे लड्डू सा बन रहा है। तो मैंने इतना तेल मिलाया है इसमें, बस अच्छे से तेल को मिला के, मतलब मोम को मिला के अब मैं गूंथने लगी हूँ आटा। और आटा है ना बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और तब गूँथूँगी, क्योंकि इसका आटा है ना टाइट ही गूंथते हैं, मतलब सख्त आटा गूंथते हैं। अगर पतला आटा हो गया ना तो फिर वो कुरकुरे नहीं बनेंगे नमक पारे। तो मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डाल के तभी आटे को गूंदा है, और बिल्कुल मतलब सख्त आटा लगा लूँगी, टाइट आटा लगा लूँगी इसका। और आटा जितना बढ़िया गूँथूँगी ना नमक पारे उतने ही बढ़िया बनेंगे। तो आटा गूँथने में मेरे को टाइम तो लगा था, क्योंकि थोड़ा थोड़ा पानी डाल के गूँथ रही थी। और फिर इसको टाइट गूँथ के, जैसे टाइट हो गया ना, फिर मैंने इसको थोड़ा सा और मला था, कई थोड़ी थोड़ा सा क्यों ज़्यादा ही मला था, मतलब कई देर तक मला था। तो कई देर तक मलने पर वो टाइट आटा भी बिल्कुल मतलब सॉफ्ट सा हो गया, जुड़ गया आपस में अच्छे से। तो देखो कितनी देर तक मैंने इसको अच्छे से मला है, पानी नहीं डाला, बस हम टाइट भिगो के और फिर ऐसे ही इसको सुख ऐसे ही मल दिया अच्छे से। देखो बिल्कुल मतलब चिकना हो गया है मल मल के।
तो आटा बना के रेडी कर दिया है। बस अब इसको है ना मैं गीले कपड़े से, ये कॉटन का कपड़ा है, इसको मैंने गीला कर लिया था और इससे ढक के रख दूँगी, मतलब आधा पौना घंटे या एक घंटे के लिए। एक घंटे तक भी कुछ नहीं है, सही रहता है, जितना ज़्यादा टाइम होगा उतना बढ़िया फूलेगा आटा। तो एक घंटे के लिए मैंने ढक के रख दिया है इसको। और अभी यहाँ पे हम पेस्ट तैयार कर लेते हैं नमक पारों में लगाने के लिए। तो उसके लिए मैंने दो चम्मच के लगभग घी लिया है कटोरी में और उसमें फिर मैंने दो चम्मच के लगभग ही आटा डाल लिया था और इनको अच्छे से मिला लिया है। और घी को है ना मैंने गर्म कर लिया था, पहले तो गर्म नहीं किया लेकिन बाद में गर्म कर लिया था और इसका पतला सा एक पेस्ट बना लिया है। बस ये चीज़ें रेडी करके रखती हैं और अभी पहले मैं अपना खाना बना लेती हूँ, बाद में फिर नमक पारे बनाऊँगी।
और सुमित ले आए हैं आज मटर पनीर, तो मटर पनीर की सब्जी खाने का मन है इनका।
और ये वाले ये वाला मसाला एंडी है ये वाला इसके मसाले।
ये वाला, ये देखो ये मसाला लेके आए, एक बार पहले भी लेके आए थे ना।
हम्म है ना था ना ज़बरदस्त।
हाँ हाँ, एक बार पहले भी लेके आए थे सुमित ये वाला मसाला, इतनी टेस्टी सब्जी बन रही थी इससे। तो मटर पनीर की सब्जी बनाऊंगी मैं अभी, ले आए हैं सुमित। तो वो सारी सामान मैंने तैयार करके रख दिया। और इसको है ना मतलब कई देर रखना है अभी, मतलब आधा घंटा एक घंटा रख दे तो और अच्छी बात है। तो एक घंटे में मेरा खाना बन जाएगा, तब तक ये रखा रहेगा, बाद में नमक पारे बनाऊंगी।
और ये देखो मटर पनीर की सब्ज़ी भी मैंने बना के रेडी कर दी है, पक गई है बिल्कुल। देखो मसाले ऊपर आ गए हैं और कई देर तक मैंने इसे ढक के रखा था इसको। बस अब इसमें मैं, मैं डाल देती हूँ मलाई। वैसे तो दूध भी डाल सकते हैं, लेकिन पहले ही मैंने ग्रेवी में पानी डाल दिया था तो दूध तो और पतली हो जाती, पर और पतली करनी नहीं थी, तो इसलिए मैंने मलाई डाल दी है दो चम्मच भर के। बस मलाई को अभी अच्छे से मिला के और फिर मैं डाल दूँगी धनिया। धनिया काट के रख रखा है। तो बस सब्ज़ी बन के रेडी हो गई है। और जो सुमित ये मसाला लेके आई है ना, इससे तो इतनी टेस्टी सब्ज़ी लगती है, अलग ही मसाला पता नहीं कौन सा है, तो बहुत टेस्टी बनती है इससे सब्ज़ी, मतलब टेस्ट अलग ही आता है खाने में। तो बस अभी मैं इसमें डाल देती हूँ धनिया। और रोटी सेकनी बाकी है, आटा गूंद रखा, सैलेड काट रखा और सारे काम कर रखे, बस रोटी रोटी बनानी बाकी है, वो भी फटाफट बना लेती हूँ। और बस खाना पीना हो गया हमारा और खा के अभी लग गई हूँ मैं नमक पारे बनाने। तो आटे को है ना मैंने कई देर एक घंटा रख दिया ना, तो उसको थोड़ा सा और मैंने गूँथ लिया है, थोड़ा सा नो वो हो जाएगा <laughs> तो <laughs> वो कपड़ा हटा के मैंने थोड़ा सा और गूँथा है। और बस अभी मैंने लोई ले ली है, इसमें से मोटी सी लोई ले ली है। और अब इसको ना पूरा बढ़ा लूँगी, जितना मतलब मेरा चकला है ना मैंने उतना बढ़ा दिया है इसको लोई को। और अब इस पर मैं लगा लेती हूँ ये क्या नाम है जो मैंने पेस्ट बना के रखा है ना, तो ये पूरी पे लगा लूँगी इसका घी का और आटे का पेस्ट बना रखा है, तो पूरी इस रोटी पे लगा लूँगी मैं इसको अच्छे से। और पूरी रोटी पे अच्छे से पेस्ट लगा के अभी मैं इसका बना लेती हूँ रोल। तो इसको ऐसे ही घुमा घुमा के मैंने इस पे रो, का रोल बना लिया। और रोल को भी है ना मैं अच्छे से चिकना कर लूँगी। और अब इसके सेम पीस काट दूँगी, मतलब जितनी अपनी छोटी छोटी पूरी बन जाती है ना उतने उतने मैंने इसके सारे रोल के पीस काट लिए हैं। और बस अब इनको गोल कर लूँगी पीसों को, और गोल करके इनकी छोटी छोटी पूरियाँ बेल दूँगी। और पूरियाँ बेलने के बाद फिर मैंने पूरी में भी वो लगा लिया था यही पेस्ट, और इसको मोड़ दिया था। जैसे हम तीन कोने वाले पराठे बनाते हैं ना तो वैसे मैंने इसके पराठे टाइप से इसको मोड़ दिया था अच्छे से दबा के और तब मैंने इसको मोड़ा है। तो पहले तो मैं यही बना के दिखा रही हूँ एक रोल का आपको, और फिर मैंने ऐसे ही करके सारी मतलब रोटी, सारे आटे की रोटी बनाई पहले, फिर उस पर पेस्ट लगाया, फिर उसका रोल बना के काटा, और फिर छोटी छोटी पूरियाँ बेल के उन पर भी पेस्ट लगा के और फिर ऐसे जैसे मोड़ रही हूँ ना, तीन कोने, तीन कोनों के पराठे बनाते तो ऐसे मोड़ मोड़ के तो सारे आटे के मैंने ऐसे ही नमक पारे बनाए हैं। टाइम तो बहुत ज़्यादा लग गया था क्योंकि बिल्कुल छोटा छोटा काम है ना ये तो बहुत ज़्यादा टाइम लग गया था। मतलब मैंने मैंने आधा घंटा, पौना घंटा इसमें ये बेलने में ही लगा हुआ आधा एक घंटा। तो बस अभी सारे बेल दिए हैं और बस अब इनको कर लेते हैं फ्राई। तो फ्राई करने के लिए मैंने डाल लिया है कढ़ाई में तेल और फुल गैस कर दी थी तेल डाल के। और जब तेल अच्छे से गर्म हो गया ना तो फिर मैंने सिम गैस कर दी थी। और सिम गैस करने के बाद फिर मैंने एक एक करके सारे नमक पारे, मतलब जितने एक बार में कढ़ाई में आए ना तो उतने नमक पारे डाल दिए हैं कढ़ाई में। और कढ़ाई में डालते ही ऐसे फूल गए हैं, इनकी एक एक लेयर खुल गई है, बिल्कुल इतने बढ़िया बने हैं ना। ये देखो सारी लेयर खुल गई है इनकी। तो अब इनको पका लेती हूँ। तो सिम गैस में ही पकाए हैं मैंने, पहले फुल कर रखी थी गैस, लेकिन फिर बाद में मैंने सिम गैस में पकाए हैं, तो ये अंदर तक अच्छे से पक जाएंगे, तो इसलिए मैंने सिम गैस करी है। और ये देखो कितना बढ़िया कलर आया है ना। तो एक बार के तो नमक पारे बन गए हैं, बस अभी इनको निकाल देती हूँ। और बस ये जो पहली बार के नमक पारे हैं ना, ये निकाल के और अभी मैं कर देती हूँ फुल गैस। तो फुल गैस करने के बाद दोबारा से फिर तेल गर्म हो गया था और फिर गरम गरम तेल में मैंने दोबारा दूसरी बार वाले नमक पारे फिर छोड़ दिए थे। और ऐसे ही करके बस मैंने सारे नमक पारे बना लिए। तलने में इतना टाइम नहीं लगा जितना बेलने में बनाने में लगा। तलने में तो फटाफट तल जाते हैं, इतना टाइम नहीं लगता ज़्यादा। और बस ऐसे ही करके मैंने सारे नमक पारे बना लिए थे। और मैंने है ना दो कटोरी गेहूं का आटा लिया था और दो कटोरी गेहूं के आटे में अच्छे खासे नमक पारे बन गए। ये जो हमारी परात है ना, ये वाली वैसे तो छोटी परात है लेकिन ये भर के बन गई। अभी इनको डिब्बे में पैक करके रख दूंगी और फिर खाएंगे हम चाय के साथ। और ये देखो इनकी आवाज़ भी कितनी बढ़िया आ रही है ना, मतलब एकदम कुरारे नमक पारे बने हैं। अब ये मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ कितने कुरारे हैं। देखो कितने अच्छे से टूट गया है ना, तो बहुत ही टेस्टी बने हैं, चाय के साथ तो एक नंबर के लगेंगे। और अभी मैं मम्मी को भी खिला देती हूँ।
ये देखो नमक पारे कितने सारे।
आटे के बनाए हैं।
आटे के, गेहूं के आटे के।
चाले पड़ गए वे Kavita.
और खा के देखो,
टेस्ट करके देख। तन करे।
सही है, कुरारे कुरारे।
तो मम्मी ने भी खाए ना, मम्मी को भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगे। तो आप लोग भी ट्राई करना जिसने नहीं करे हैं ट्राई, और अभी हमारे साथ खा लो। <laughs> चलो तो अब इस व्लॉग का यहीं एंड कर लेते हैं और मिलते हैं आगे एक और नए व्लॉग में। तब तक के लिए bye bye, take care. Video पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।